To all of you, my name is Ankit Shrivastava. इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि जो हमारा inclined surface, अगर हमारा बॉडी जो डूबा हुआ है तो उस पे हम कैसे सेंटर ऑफ फोर्स या हाइड्रोलिक हाइड्रोस्टैटिक फोर्स की वैल्यू निकालेंगे। तो सपोज ये मेरा रेफरेंस लाइन हो गया है <clears throat> suppose ये मेरा रेफरेंस लाइन हो गया है जिस पे मेरा जो ऑब्जेक्ट है जिस पे मेरा जो ऑब्जेक्ट है कुछ इस कदर inclined है, ठीक है। इसको मैं एक्सटेंड कर देता हूँ, ये मेरा inclined है, ठीक है, ये मेरा inclined है। तो मैं इसे एक्सटेंड कर देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। ये जो ग्रीन कलर का जो आपको शो हो रहा है ये है मेरा बॉडी का ऑब्जेक्ट, ठीक है, ये है मेरा ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब उसके बाद अगर मैं इसे टॉप से देखूँ तो टॉप से देखने पे मुझे रेक्टेंगल की तरह दिखाई देगा, तो हम इसे एक रेक्टेंगल की तरह ही बना देंगे, हम इसे एक रेक्टेंगल की तरह ही बना देंगे। सबसे पहले इसे ऐसे जोड़ दिया मैं, ठीक है। उसके बाद इसे एक रेक्टेंगल की तरह दिखाऊंगा। अगर मैं इसे टॉप से देखूं तो ये मेरा बॉडी कुछ इस तरह रेक्टेंगल के तौर पे मुझे देखने को मिलेगा, ठीक, ये, ठीक है। तो ये मेरा बॉडी का टॉप व्यू हो गया और ये मेरा है साइड व्यू जो ऊपर में आप देख सकते हैं उसके, ठीक है। तो किसी भी मेरे बॉडी का सेंट्रॉइड जो होता है वो उसके सेंटर पे होता है। मैं इसे पहले कलर से फिल कर दिया, ठीक है, अब शायद आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो सेंट्रॉइड क्या होता है, किसी भी बॉडी का सेंटर होता है जहां पर बॉडी का पूरा फोर्स आपका एक्ट करता है। ये है आपका सेंटर ऑफ ग्रेविटी। तो सेंटर ऑफ ग्रेविटी को अगर मुझे इसमें प्रोजेक्ट करके दिखाना है अपने साइड व्यू वाले डायग्राम में, तो मैं इस लाइन को ऊपर की ओर प्रोजेक्ट कर दूंगा, तो ये जो मुझे वैल्यू देगा यहाँ पर, ये मेरा सेंटर ऑफ ग्रेविटी वाला पॉइंट हो गया। अब यही सेंटर ऑफ ग्रेविटी वाला जो डिस्टेंस कहलाता है मेरा, क्या कहलाता है, एच बार, ठीक है, ये मेरा एच बार कहलाता है। तो इतनी जो वैल्यू हो गई जो मैं येलो कलर से ड्रॉ किया हूँ, ये मेरी किसकी वैल्यू हो गई, ये मेरी वैल्यू हो गई एच बार की, एच एच बार, एच बार की वैल्यू हो गई है, ठीक है।
ये लाइन ड्रॉ किया मैं और यहाँ पर लिख दिया एच बार, ये है मेरा एच बार की वैल्यू, ठीक है। <coughs> सेंटर ऑफ ग्रेविटी के थोड़े नीचे ही मैं आपको बताया था कि यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर आपका होता है centre of pressure, centre of gravity से थोड़ा ही नीचे। तो हम इसे भी इस डायग्राम पे लोकेट करके दिखा देते हैं, इसे भी लोकेट करके दिखा देते हैं। तो अब येलो कलर से मैं फिर ड्रॉ करूँगा। तो जो टोटल हाइट जो मेरी कहलाएगी, ये वाली टोटल हाइट जो एच बार के लेफ्ट तरफ है, वो कहलाएगा मेरा एच स्टार, यानी कि CENTRE OF PRESSURE का पोजीशन, ठीक है। अब इस तरह के प्रॉब्लम में आपको यहाँ पर एक एंगल दिया होता है कि कितने एंगल पे मुड़ा हुआ है, जैसे कि यहाँ पर है 30 डिग्री के एंगल पे मान लो ये हमारा ऑब्जेक्ट डूबा हुआ है, ठीक है। इसके साथ ही क्वेश्चन में आपके क्या बोलता है कि जो ऑब्जेक्ट का जो एक सिरा है वो इतने मीटर डाउन है, ठीक है, इतने मीटर डाउन है। मतलब आपके ऑब्जेक्ट का कोई भी एक कोना ले लो जिसका ये वो शो करता है कि ये कितने डेप्थ पे है, ठीक है। तो हम कौन सा कंसिडर करेंगे, ये वाला हिस्सा। सपोज क्वेश्चन में दिया है कि बॉडी का जो ये वाला हिस्सा है 4 मीटर डेप्थ पे है, तो हम इसे डायग्राम पे कैसे शो करेंगे, तो इसे भी मैं एक्सटेंड करके दिखा दिया, ठीक है। और यह है मेरा वाला पॉइंट, ठीक है। अब मैं इसे भी एक्सटेंड करके दिखा दिया ऊपर की तरफ ऐसा। और अगर मैं बोल रहा हूँ कि ये 4 मीटर की गहराई पे है, अगर मैं बोल रहा हूँ कि 4 मीटर की गहराई पे है तो मैं डाल दूंगा 4 मीटर, 4 मीटर, 4 मीटर की गहराई पे मेरा ऑब्जेक्ट का पहला हिस्सा, पहला छोर, जो ये, जो ये वाला छोर है, जो ये वाला छोर है वो 4 मीटर की गहराई पे है। तो इस तरह का चीज आपको क्वेश्चन में दिया होता है। इसके साथ ही क्वेश्चन में आपको क्या दिया होगा कि जो आपका ऑब्जेक्ट है उसका विड्थ है मान लो 3 मीटर, और जो उसकी जो हाइट है यानी कि डेप्थ भी कह सकते हैं वो है सपोज 6 मीटर। तो इस टाइप से आपके क्वेश्चन में वैल्यूज को दे सकता है, ठीक है। अब ये तो हो गई बात हमारी क्वेश्चन की। तो सबसे पहले हमें इसमें क्या क्या फाइंड करना रहता है, हमें फाइंड करना रहता है हाइड्रोस्टेटिक फोर्स या टोटल प्रेशर, जिसका फॉर्मूला क्या होता है, P equal to rho G H bar into area. अब यहाँ पर आप ये चीज़ देखो कि रो आपको कैसे मिलेगा, रो आपको कैसे मिलेगा, जो भी फ्लूइड में ये डूबा हुआ है, यहाँ पर पूरा फ्लूइड है ना हमारा, यहाँ पर हमारा ये पूरा फ्लूइड है, ये हमारा फ्लूइड में डूबा हुआ है अभी, ठीक है। तो जो भी हमारा फ्लूइड यहाँ पर है उसका आपको डेंसिटी पता होना चाहिए या तो स्पेसिफिक ग्रेविटी पता होना चाहिए। अगर स्पेसिफिक ग्रेविटी पता है तो उसमें थाउजेंड का मल्टीप्लाई कर दो तो आपका क्या बन जाएगा, उस पर्टिकुलर फ्लूइड का डेंसिटी। तो हमारा ये जो फ्लूइड इस पर डूबा हुआ है, अगर वो वाटर है तो उसका डेंसिटी हो जाएगा थाउजेंड के जी पर मीटर क्यूब, और अगर मरकरी है तो मरकरी का स्पेसिफिक ग्रेविटी होता है हमारा थर्टीन पॉइंट सिक्स, तो थर्टीन पॉइंट सिक्स में अगर आप थाउजेंड का मल्टीप्लाई कर दो तो हमारा मरकरी की डेंसिटी भी निकल आएगी। फिलहाल हम यहाँ पर वाटर लेकर के चल रहे हैं थाउजेंड के जी पर मीटर क्यूब जिसका डेंसिटी है। उसके बाद बात करते हैं ग्रेविटी की, तो ग्रेविटी का वैल्यू फिक्स है नाइन पॉइंट एट वन। ग्रेविटी क्या है, acceleration due to gravity nine point eight one metre per second square, तो ये हमारा ग्रेविटी का वैल्यू हो गया। उसके बाद आपको चाहिए एच बार। अच्छा, एच बार से पहले हम एरिया की बात कर लेते हैं। तो जो हमारा एरिया है <coughs> वो आप देख सकते हो, आ, ये रेक्टेंगल है, तो रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू विड्थ या हाइट इंटू विड्थ, जो भी बोलो, बी इंटू डी। तो यहाँ पर थ्री इंटू सिक्स, तो थ्री इंटू सिक्स करने से हमारा इसका एरिया भी निकल आएगा। अब बात करते हैं एच बार कैसे निकलेगा। अब बात करते हैं हम कि एच बार कैसे निकलेगा, क्योंकि एच बार आप जान रहे हो ये वाली हाइट है, और ये कौन सी हाइट है, जिस हाइट पे आ, सेंटर ऑफ ग्रेविटी तक के का हाइट है, वाटर के फ्री सरफेस से लेकर के, वाटर के फ्री सरफेस से लेकर के, फ्री सरफेस बोलने का मतलब है जहां तक आपका वाटर का जो, जहां से वो एटमॉस्फेयर में एक्सपोज है वहां से लेकर के बॉडी के सेंटर ऑफ ग्रेविटी तक के का डिस्टेंस है एच बार। तो हम इसे कैसे निकालेंगे, हमको यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्री अप्लाई करना होगा। आप देख सकते हो हमारे पास किस किस चीज़ की वैल्यू है। <coughs> हमारे पास एक क्लू है कि हमारा फोर मीटर डाउन ऑब्जेक्ट डूबा हुआ है, ऑब्जेक्ट का एक छोर ऐसा है जो फोर मीटर डाउन हमारा आ, नीचे डूबा हुआ है। तो हम क्या करेंगे, इस फोर मीटर की हेल्प से हम एच बार की वैल्यू को निकालेंगे, ठीक है। हम इस फोर मीटर की हेल्प से एच बार की वैल्यू को निकालेंगे। तो हम यहाँ पर एक ट्रायंगल बना करके देखते हैं। अगर मैं इसे थोड़ा जूम करूँ, मैं इसे थोड़ा बड़ा करके दिखाता हूँ। यहाँ पर एक आपका ट्रायंगल बनेगा, यहाँ पर आपका एक ट्रायंगल बनेगा, ठीक है, यहाँ पर आपका एक ट्रायंगल बनेगा। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक ट्रायंगल बनाएंगे। तो यहाँ से मैं एक ड्रॉ कर दिया ऐसा डायग्राम, मैं आपको ट्रायंगल बना करके दिखाता हूँ और आप समझने की कोशिश करना। ये एक ट्रायंगल इधर से जुड़ा, ये ऐसा जुड़ा और ये ऐसा जुड़ा। फिर बात ये आती कि मैं ये ट्रायंगल क्यों बनाया, जो व्हाइट कलर का जो ट्रायंगल है, ट्रायंगल को मैं पहले तो सबसे पहले नाम दे देता हूँ। ट्रायंगल को मैं नाम दूंगा ए बी सी, मैं ट्रायंगल को नाम दे दिया। और एक चीज़ आप ये बताना, अगर ये एंगल 30 डिग्री है, ये बनने वाला एंगल अगर आपका 30 डिग्री है तो ये भी आपका 30 डिग्री ही होगा, ठीक है। तो उसका कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जितना inclined है उतना ही एंगल यहाँ पर भी बनाएगा, तो ये भी आपका 30 डिग्री है, ऐसा हम मान करके चल सकते हैं। अब आपको एक, आप एक चीज़ ये देखो, एच बार आपका कहाँ से लेकर के कहाँ तक की वैल्यू है, इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक के की वैल्यू आपकी एच बार है। मतलब ये टोटल वैल्यू यहाँ से लेकर के यहाँ तक के की वैल्यू आपकी एच बार है। पर आपके पास वैल्यू 4 मीटर कहाँ से कहाँ तक के की है, यहाँ तक के की है, ठीक है, ठीक है, बात आ रही है समझ में। तो अगर हम आ, ये जो रिमेनिंग पार्ट है, रिमेनिंग पार्ट को मैं अभी पर्पल कलर से शो करके दिखा रहा हूँ, ये पर्पल कलर, ये पर्पल कलर, क्योंकि ये पर्पल कलर के ऊपर का जितना पोर्शन है वो हमारा 4 मीटर है, आप डायग्राम को देख करके समझ सकते हैं। अगर हम ये रिमेनिंग पार्ट को निकाल लें, यानी कि एसी वाले पार्ट को हम निकाल लें और अगर हम उसे 4 मीटर में ऐड कर दे तो हमारा एच बार की वैल्यू निकल सकती है, निकल सकती है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ट्रिग्नोमेट्री अप्लाई करेंगे। सबसे पहले मैं इस ट्रायंगल को यहाँ पर फिर से बना दूँ, ट्रायंगल को मैं यहाँ पर फिर से बना दूंगा। ये मैं ट्रायंगल बनाया, यहाँ पर है आपका एंगल 30 डिग्री, यहाँ पर 30 डिग्री एंगल है, ये है ए, ये है बी, ये है सी, ठीक है। और मैं जैसे कि आपको बोला कि अगर आप एच, अगर आप एसी का वैल्यू निकालोगे, एसी लेंथ का वैल्यू निकालोगे और अगर आप उस पर 4 मीटर को अगर आप जोड़ दोगे तो आपको किसकी वैल्यू मिल जाएगी, आपको एच बार की वैल्यू मिल जाएगी, आपको एच बार की वैल्यू मिलेगी अगर आप ये एसी लेंथ और 4 मीटर को जोड़ दिए। अगर आप फिगर को ध्यान से देखोगे तो आप समझ सकते हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। आप एसी लेंथ और 4 मीटर को जोड़ोगे तो आपको एच बार की वैल्यू मिल जाएगी। फिगर को ध्यान से देख करके समझो, आपको ये चीज़ दिख जाएगा कि अगर आप एसी लेंथ और 4 मीटर दोनों को जोड़ोगे तो आपको एच बार की वैल्यू मिल जाएगी। तो हमको सबसे पहले एसी निकालना होगा। तो एसी निकालने के लिए हमको सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि हमारा बीसी की क्या वैल्यू है। तो बीसी मतलब ये वाला डायगोनल। अब ये वाला डायगोनल कहाँ से कहाँ तक की, की वैल्यू है आप फिगर में देख सकते हैं। जो हमारा ये वाला मेन फिगर है, जो हमारा ये वाला मेन फिगर है, उस पर आप देखो बीसी की वैल्यू कितनी होगी, इस ऑब्जेक्ट का हाफ यानी कि 6 मीटर है ना टोटल, तो 6 का हाफ कितना हो गया 3, वो हमारी किसकी वैल्यू हो जाएगी बीसी की। ये फिगर देख करके आप समझ सकते हो, ये फिगर देख करके आप समझ सकते हो। ये देखो ड्रॉ कर रहा हूं मैं, बीसी बी सी, ठीक है। तो ये आप देख करके समझ सकते हो कि फिगर में जो ये बी सी है, जो बी सी है वो किसके इक्वल होगा, इस ऑब्जेक्ट का जो डेप्थ है उसका हाफ का। तो यहाँ पर आपका ऑब्जेक्ट कितना गहरा है, सिक्स मीटर, तो सिक्स का हाफ कितना हो जाएगा आपका, सिक्स का आपका हाफ हो जाएगा थ्री मीटर। तो ये हो गया आपका थ्री मीटर, ठीक है। अब यहाँ पर आप लगा सकते हो साइन थीटा, साइन थर्टी लगा दो, क्योंकि आपको निकालनी है हाइट की वैल्यू। आपको अगर बेस निकालना होता तो कॉस लगाते। Sine thirty equal to height, height क्या हो गया ए सी, जो कि हमें चाहिए ए सी बाई थ्री मीटर। अब थ्री का मल्टीप्लाई साइन थर्टी से कर दो, आपको ए सी की वैल्यू मिल जाएगी। अब मैं आपको जो बता रहा हूँ आप ध्यान से सुनिए, आपको ए सी की वैल्यू यहाँ से तो मिल जाएगी, ए सी की आपको जो भी वैल्यू मिली उस पर आपको फोर मीटर को ऐड करना है, क्योंकि आप फिगर से पहले ही देख करके बता चुके हो कि आपका एच बार किसके इक्वल होगा, आपका एच बार किसके इक्वल होगा। अगर आप ए सी की वैल्यू निकालोगे और उसमें फोर मीटर को जोड़ दोगे तो आपका एच बार की वैल्यू निकाल लेगा। यहाँ तक मैं ये समझ करके चल सकता हूँ कि यहाँ तक आप कर लिए होगे, यहाँ पर आपका एच बार की वैल्यू निकल गई होगी। अब बारी है, अब बारी है CENTRE OF PRESSURE निकालने की, ठीक है। तो पूरी वैल्यू को आप यहाँ पर जब पुट कर दोगे तो आप निकाल लोगे हाइड्रोस्टेटिक फोर्स की वैल्यू। अब हम निकालेंगे CENTRE OF PRESSURE की वैल्यू। तो CENTRE OF PRESSURE का फॉर्मूला क्या होता है? CENTRE OF PRESSURE का फॉर्मूला होता है H star, H star equal to, H star equal to क्या होता है, आई। अगर आप सिर्फ वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल प्लेन के लिए कर रहे हो तो यहाँ पर आपका साइन स्क्वायर वाला टर्म नहीं आएगा, पर अगर आपका ऑब्जेक्ट इंक्लाइंड है जैसे कि हमारा केस में है तो यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा आपका एक्स्ट्रा ऐड होकर के आएगा, साइन स्क्वायर थीटा यहाँ पर आएगा, ठीक है, divided by area into H bar plus H bar. तो ये हमारा हो गया CENTRE OF PRESSURE का फॉर्मूला। तो यहाँ पर आपके पास एरिया भी है, यहाँ पर, यहाँ पर आपके पास एरिया भी है, एच बार भी है, ये एच बार भी है, ठीक है। थीटा की वैल्यू थर्टी डिग्री है तो यहाँ पर डायरेक्टली पुट कर दो, बस किसकी वैल्यू नहीं है आपके पास, आई की वैल्यू। अब आई आपका क्या होता है, आई आपका होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो आई आपका होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो moment of inertia rectangle body के लिए होता है <clears throat> B D cube B D cube upon twelve, B D cube upon twelve. अब यहाँ पर बी क्या है, यहाँ पर बी क्या है आपका, जैसे कि अगर आपका कोई रेक्टेंगल है तो जैसे कि आपका कोई रेक्टेंगल है तो रेक्टेंगल का बी ये हुआ, डी ये हुआ, डी यानी कि डेप्थ या तो हाइट, बी का मतलब होता है उसकी चौड़ाई, विड्थ, ठीक है। तो ये रेक्टेंगल के केस में होता है। तो B D cube by twelve, जैसे कि हमारे इस प्रॉब्लम में मैं डेप्थ को लिया हूँ सिक्स मीटर और डेप्थ और जो उसका हॉरिजॉन्टल पोर्शन है, जो उसका चौड़ाई है, वो है आपका थ्री मीटर। तो सिक्स और थ्री की वैल्यू को यहाँ पर रख दोगे, यहाँ पर किसकी वैल्यू रखोगे थ्री, यहाँ पर रखोगे सिक्स, थ्री इंटू सिक्स का क्यूब अपॉन ट्वेल्व, तो यहाँ पर आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया की वैल्यू आ जाएगी। आपके पास अब पूरी वैल्यू आ चुकी है, आप उससे डायरेक्टली एच स्टार पे पुट करके रख दो। इससे आपको किसकी वैल्यू मिलेगी, इससे आपको वैल्यू मिलेगी CENTRE OF PRESSURE की। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।